नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम भारतीय नदियों के किनारे बसे शहरों को एक ट्रिक से याद करना सीखेंगे और दोस्तों वीडियो के अंत में एक छोटा सा टेस्ट भी लगाएंगे, इसीलिए वीडियो को शुरू से अंत तक देखें। चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। सबसे पहले देखते हैं हम गंगा और यमुना नदी को। दोस्तों गंगा नदी के किनारे वाराणसी, पटना, प्रयागराज, हरिद्वार और कानपुर को याद रखना है। दोस्तों इसकी ट्रिक क्या है? ट्रिक दोस्तों है कि काशी नाम का लड़का है और उसने क्या किया, गंगा से प्रेम किया। तो एक हरि नाम का और उसका दोस्त है, तो उस हरि ने काशी से पूछा कि यार तूने गंगा को कैसे पटाया? जी हाँ, तो काशी ने फिर क्या किया, हरि के कान में बता दिया। बस दोस्तों इतनी सी स्टोरी आपको इमेजिनेशन करनी है। हमें याद रखना है कि काशी ने गंगा को पटाने का राज हरि के कान में बताया। जी हाँ दोस्तों, काशी ने गंगा को पटाने का राज हरि के कान में बताया। अब दोस्तों यहाँ पे काशी से हम काशी को याद रखेंगे, काशी यानी वाराणसी को याद रखेंगे, और गंगा से गंगा नदी को याद रखेंगे, और पटाने से दोस्तों हम पटना को याद रखेंगे जो कि बिहार की राजधानी है। और दोस्तों राज से हम प्रयागराज को याद रखेंगे। प्रयागराज जो है इसका पुराना नाम इलाहाबाद है। नेक्स्ट है हरि। हरि से दोस्तों हम हरिद्वार को याद रखेंगे और कान से कानपुर को याद रखेंगे। एक छोटा सा पॉइंट और याद रखेंगे कि जो कानपुर शहर है वो गंगा नदी के तट पर स्थित सबसे बड़ा शहर है। बस दोस्तों चलिए बढ़ते हैं आगे। अब देखते हैं यमुना नदी को। यमुना नदी के तट पर दोस्तों हमें याद रखना है मथुरा, आगरा, दिल्ली और प्रयागराज। इसकी ट्रिक दोस्तों एक कविता जैसी है, आप उसे याद रख सकते हैं। कविता हमारी है मथुरा, दिल्ली और प्रयाग ये सब हैं यमुना के ताज। जी हाँ दोस्तों, मथुरा, दिल्ली और प्रयाग ये सब हैं यमुना के ताज। मथुरा से दोस्तों हम मथुरा को याद रखेंगे और दिल्ली से दिल्ली को याद रखेंगे, प्रयाग से प्रयागराज को याद रखेंगे। ये सब हैं यमुना के ताज। यमुना से दोस्तों हम यहाँ यमुना नदी को याद रखेंगे और ताज से ताज नगरी आगरा को याद रखेंगे। बस दोस्तों इस प्रकार से हमें यमुना नदी के तट पर सभी शहर बहुत ही आसानी से याद हो जाएंगे। दोस्तों यहाँ आपने देखा होगा कि प्रयागराज जो है ऊपर गंगा नदी के तट पर भी आया और यमुना नदी के तट पर भी आया। तो प्रयागराज आपको पता होगा कि दोनों नदियों का संगम है, यानी प्रयागराज में ही दोनों नदियां मिलती हैं। दोनों क्या यहाँ तीन नदियां मिलती हैं, एक अदरस सरस्वती नदी भी मिलती है। तो आप इतना याद रखेंगे। चलिए दोस्तों बढ़ते हैं आगे, अगला देखते हैं। अब दोस्तों यहाँ से हम शहर के नाम से ही नदी को याद करने की कोशिश करेंगे। तो दोस्तों पहला शहर है नासिक। दोस्तों नासिक जो है नास्तिक जैसा साउंड दे रहा है, यानी नासिक को हम नास्तिक पढ़ेंगे।
अब दोस्तों नास्तिक क्या होते हैं? नास्तिक का जो है गॉड पे विश्वास नहीं होता है, नास्तिक जो है गॉड को नहीं मानते हैं। तो बस दोस्तों गॉड से हम यहाँ गोदावरी नदी को याद रखेंगे, यानी नासिक जो है गोदावरी नदी के तट पर स्थित है। बढ़ते हैं आगे, अगला शहर है अहमदाबाद। दोस्तों अहमदाबाद में हम अहम शब्द को पकड़ेंगे, अहम यानी घमंड। अब दोस्तों जिसके अंदर घमंड होता है, अहम होता है, उसकी बोली भाषा में जो है मिठास नहीं होती है, उसकी बोली भाषा मीठी नहीं होती है। अब मीठी नहीं होती है दोस्तों तो कैसी होती है? खट्टी होती है। जी हाँ दोस्तों, और खट्टी को हम इंग्लिश में क्या बोलते हैं? सावर बोलते हैं। तो बस सावर से हम साबरमती नदी को आसानी से याद रख पाएंगे, यानी अहमदाबाद जो है साबरमती नदी के तट पर स्थित है। नेक्स्ट है विजयवाड़ा। दोस्तों विजयवाड़ा में हम विजय शब्द को पकड़ेंगे और विजय हमारी कहाँ होती है? युद्ध में होती है। भारत का जो सबसे बड़ा युद्ध था महाभारत युद्ध, उसमें किसकी विजय हुई थी दोस्तों? उसमें जिस पक्ष में कृष्ण थे उसकी विजय हुई थी, यानी जिसके पक्ष में कृष्ण होंगे उसकी विजय होगी। तो बस दोस्तों कृष्ण से हम कृष्णा नदी को याद रखेंगे, यानी विजयवाड़ा जो है कृष्णा नदी के तट पर स्थित है। नेक्स्ट है गोरखपुर। तो दोस्तों आपको पता है कि गोरखपुर जो है यूपी के सीएम योगी आदित्यनाथ का गृह जनपद है। तो दोस्तों आपको इतना इमेजिनेशन करना है कि जब भी हम गोरखपुर में जाएंगे तो भैया गुंडागर्दी नहीं दिखाएंगे वहाँ। अगर आपने वहाँ गुंडागर्दी दिखाई तो वहाँ पे रपट लिख जाएगी। जी हाँ दोस्तों, गोरखपुर में बिल्कुल भी गुंडागर्दी नहीं दिखानी है, क्योंकि वहाँ क्या हो जाता है, रपट लिख जाती है। तो रपट से दोस्तों हम राप्ती नदी को याद रखेंगे, यानी गोरखपुर जो है राप्ती नदी के तट पर स्थित है। नेक्स्ट है राउरकेला। राउरकेला इसे हम स्टील सिटी के नाम से भी जानते हैं। अब राउरकेला में दोस्तों हम राहु शब्द को पकड़ेंगे, यानी जब भी हमारे ग्रहों में राहु और केतु प्रवेश कर जाते हैं तो हम क्या करते हैं दोस्तों, हम ब्राह्मण के पास जाते हैं। जी हाँ दोस्तों, जब भी हमारे ग्रहों में राहु और केतु प्रवेश करते हैं तो हम ब्राह्मण के पास जाते हैं। तो ब्राह्मण से हम ब्राह्मणी नदी को याद रखेंगे, यानी राउरकेला जो है ब्राह्मणी नदी के तट पर स्थित है। नेक्स्ट है सूरत। दोस्तों सूरत, सूरत शब्द में हम देखेंगे कि हमारी सूरत पे कब निखार आता है, जब हम तप करते हैं। जी हाँ दोस्तों, हमारी सूरत में तभी निखार आएगा जब हम तप करते हैं। तो तप से हम ताप्ती रिवर को याद रखेंगे, यानी सूरत जो है ताप्ती नदी के तट पर स्थित है। नेक्स्ट है जबलपुर। जबलपुर में दोस्तों वल शब्द को पकड़ेंगे और जब भी हम किसी वस्तु पे बल लगाते हैं तो वो वस्तु कैसी, नरम पड़ जाती है। जी हाँ दोस्तों, जब भी हम किसी वस्तु पे बल लगाएंगे तो वस्तु नरम पड़ जाएगी। नरम से हम नर्मदा नदी को याद रखेंगे, यानी जबलपुर जो है नर्मदा नदी के तट पर स्थित है।
नेक्स्ट है लखनऊ और जौनपुर। दोस्तों लखनऊ और जौनपुर दोनों ही गोमती नदी के तट पर स्थित हैं। तो इसकी दोस्तों ट्रिक क्या है? इसकी ट्रिक हम ऐसे याद रखेंगे कि लखन नाम का लड़का है, वो गोमती से मिलने जौनपुर गया। जी हाँ दोस्तों, लखन जो है गोमती से मिलने जौनपुर गया। यहाँ हम लखन से लखनऊ को याद रखेंगे और गोमती से गोमती नदी को याद रखेंगे और जौनपुर गया यानी जौनपुर से हम जौनपुर को याद रखेंगे। तो इस प्रकार से बहुत ही आसानी से हम याद रख पाएंगे। नेक्स्ट है श्रीनगर। दोस्तों आपको पता है कि श्रीनगर जो है जम्मू कश्मीर में स्थित है और वहाँ पे क्या है, जम्मू कश्मीर में यार बहुत ही सर्दी पड़ती है, आतंकवाद भी बहुत ही है। तो वहाँ के लोगों को जो है सभी चीज़ झेलनी पड़ती है, यानी सर्दी भी झेलनी पड़ती है और आतंकवाद भी झेलना पड़ता है। तो वहाँ के लोग बेचारे सभी चीज़ों को झेलते हैं। तो बस झेलना से हम झेलम नदी को याद रखेंगे। श्रीनगर जो है झेलम नदी के तट पर स्थित है। नेक्स्ट है हैदराबाद। हैदराबाद को हम ऐसे याद रखेंगे कि एक हैदर नाम का लड़का है और दोस्तों उसके साथ क्या हुआ, उसकी माँ मर गई। जी हाँ दोस्तों, हैदर की माँ मर गई, फिर उसका पालन पोषण उसकी मौसी ने किया। जी हाँ दोस्तों, उसकी माँ के बनने के बाद उसका पालन पोषण जो है उसकी मौसी ने किया। तो मौसी से यहाँ हम मूसी नदी को याद रखेंगे, यानी हैदराबाद जो है मूसी नदी के तट पर स्थित है। नेक्स्ट है कोलकाता। कोलकाता को कई लोग कोलकाता भी बोलते हैं, तो हम भी यहाँ कोलकाता ही लिख लेते हैं। तो कोलकाता, काटा से हम यहाँ पे कांटा वर्ड को पकड़ेंगे और कांटा को दोस्तों हम क्या हुक भी बोलते हैं। तो बस दोस्तों हुक से यहाँ हम हुगली नदी को याद रखेंगे, यानी कोलकाता जो है हुगली नदी के तट पर स्थित है। नेक्स्ट है कटक और संबलपुर। दोस्तों कटक और संबलपुर दोनों ही महानदी के तट पर स्थित हैं। इसकी ट्रिक दोस्तों क्या है, इसकी ट्रिक हम ऐसे याद रखेंगे कि महानदी, महानदी यानी महान नदी, बड़ी नदी। तो जब भी महानदी बहेगी तो क्या करेगी, वो अपने किनारों को काट देगी। तो उसके किनारों पर हमें बहुत ही संभल के चलना है, क्योंकि उसके किनारे कटे हुए होते हैं। तो महानदी के कटे किनारों पर हमें संभल के चलना है। बस दोस्तों इतना याद रखना है। कटे से हम कटक को याद रखेंगे और समल से दोस्तों संबलपुर को याद रखेंगे और महानदी से महानदी को याद रखेंगे। तो इस प्रकार से हम बहुत ही आसानी से याद रख पाएंगे। नेक्स्ट है अयोध्या। दोस्तों आपको पता है कि अयोध्या जो है भगवान राम की जन्मभूमि है और राम के जीवन से जुड़ी हुई जो नदी है वो है सरयू नदी। रामायण के कई प्रसंगों में सरयू नदी का जिक्र आता है, तो इसलिए आप इजीली इसे याद रख पाएंगे। अयोध्या जो है सरयू नदी के तट पर स्थित है।
नेक्स्ट है जमशेदपुर। अब दोस्तों जमशेदपुर जो है इसे हम टाटा नगरी भी बोलते हैं और इसका नाम जमशेदपुर किसके नाम पर पड़ा? तो इसका नाम जमशेदपुर जमशेद जी के नाम पर पड़ा, जो टाटा कंपनी के फाउंडर थे। तो दोस्तों हमें एक छोटी सी स्टोरी याद रखनी है कि जमशेद जी ने अपनी टाटा कंपनी कैसे बनाई। तो इनके पास दोस्तों बहुत ही सोना था पहले, और इन्होंने क्या किया, उस सोने यानी उस स्वर्ण को बेच के टाटा कंपनी बनाई थी। यानी जमशेद जी ने स्वर्ण को बेच के टाटा कंपनी बनाई थी। तो बस दोस्तों स्वर्ण से हम स्वर्ण रेखा नदी को याद रखेंगे, यानी जमशेदपुर जो है स्वर्ण रेखा नदी के तट पर स्थित है। नेक्स्ट है उज्जैन। दोस्तों उज्जैन में जो है जैन शब्द छुपा है, हम जैन शब्द को पकड़ेंगे। अब आपको पता होगा कि जो जैनी ऋषि होते हैं वो क्या होते हैं, नग्न होके घूमते हैं। तो जब भी वो जैनी ऋषि कहीं जाते हैं तो बच्चे उनसे डर के छिप जाते हैं। जी हाँ दोस्तों, जैनी जो ऋषि हैं उन्हें देख के बच्चे क्या करते हैं, छिप जाते हैं। तो बस छिप से यहाँ हम क्षिप्रा नदी को याद रखेंगे, यानी उज्जैन जो है क्षिप्रा नदी के तट पर स्थित है। दोस्तों यहाँ हमारी ट्रिक कंप्लीट होती है। आपका कोई प्रश्न हो या कोई सुझाव हो इस टॉपिक से रिलेटेड तो प्लीज़ उसे कमेंट बॉक्स में अवश्य पूछें। चलिए अब शुरू करते हैं अपने टेस्ट को। दोस्तों टेस्ट में हमने उन्हीं प्रश्नों को समाहित किया है जो पिछली परीक्षाओं में पूछे गए हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं पहले प्रश्न से। पहला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा शहर गंगा नदी के तट पर स्थित नहीं है? दोस्तों हमसे पूछा गया है कि नीचे जो शहर दिए गए हैं उनमें से कौन सा गंगा नदी के तट पर नहीं है। तो दोस्तों हमारी ट्रिक के हिसाब से कानपुर भी गंगा नदी के तट पर स्थित है, पटना भी गंगा नदी के तट पर स्थित है और वाराणसी भी गंगा नदी के तट पर स्थित है। दिल्ली जो है ये यमुना नदी के तट पर स्थित है, यानी ये गंगा नदी के तट पर स्थित नहीं है। तो डी ऑप्शन हमारा यहाँ ठीक चला जाएगा। नेक्स्ट है, गंगा नदी के किनारे स्थित सबसे बड़ा शहर है। दोस्तों हमने अभी याद किया था कि गंगा नदी के किनारे सबसे बड़ा शहर कानपुर स्थित है, यानी कानपुर ही है जो गंगा नदी के किनारे सबसे बड़ा शहर है। नेक्स्ट प्रश्न है, मथुरा किस नदी के तट पर स्थित है? दोस्तों हमारी ट्रिक थी मथुरा, दिल्ली और प्रयाग ये सब हैं यमुना के पास। तो जी हाँ, मथुरा जो है यमुना नदी के तट पर स्थित है, यानी बी ऑप्शन यहाँ हमारा ठीक चला जाएगा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न है, नासिक किस नदी के तट पर स्थित है? दोस्तों हमारी ट्रिक थी नासिक जो है नास्तिक जैसा साउंड दे रहा है और नास्तिक क्या है, गॉड को नहीं मानते हैं। तो दोस्तों गॉड से हमने गोदावरी रिवर को याद किया था, यानी बी ऑप्शन यहाँ ठीक चला जाएगा।
नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस नदी के तट पर गोरखपुर स्थित है? दोस्तों गोरखपुर योगी आदित्यनाथ का गृह जनपद। अब दोस्तों वहाँ जाएँगे तो वहाँ क्या रपट लिखवा दी जाएगी। अगर वहाँ पे आपने गुंडागर्दी दिखाई तो गोरखपुर में क्या रपट लिखवा दी जाएगी। तो बस दोस्तों यहाँ रपट से हमने राप्ती नदी को याद किया था, यानी डी ऑप्शन यहाँ हमारा ठीक चला जाएगा। नेक्स्ट है, स्टील सिटी राउरकेला किस नदी के तट पर स्थित है? दोस्तों हमने ट्रिक में याद किया था राहु, यानी जब भी हमारे ग्रहों में राहु प्रवेश कर जाता है तो हम किसके पास जाते थे? ब्राह्मण के पास। तो बस बी ऑप्शन यहाँ हमारा ठीक चला जाएगा। नेक्स्ट है, साबरमती नदी किस शहर के किनारे बहती है? दोस्तों साबर यानी खट्टा। अब खट्टी बोली भाषा किसकी होती है? जिसके अंदर अहम होता है, हमने ट्रिक में याद किया हुआ है। तो यहाँ हम अहमदाबाद को लगा देंगे, यानी बी ऑप्शन हमारा ठीक चला जाएगा। नेक्स्ट है, सूरत किस नदी के तट पर स्थित है? दोस्तों हमारी ट्रिक थी सूरत, यानी सूरत, सूरत में हमारी कब निखार आता है? जब हम तप करते हैं, यानी तप से हमने ताप्ती बर को याद किया था, तो सी ऑप्शन हमारे यहाँ ठीक चला जाएगा। सूरत जो है ताप्ती नदी के तट पर स्थित है। नेक्स्ट प्रश्न है दोस्तों, नर्मदा नदी किस शहर से होकर बहती है? तो दोस्तों हमने ट्रिक में याद किया था नर्मदा जो है जबलपुर से होकर बहती है। जबलपुर यानी ट्रिक हमारी थी जब भी हम बल लगाएँगे तो वस्तु क्या है, नरम पड़ जाती है, तो बस ए ऑप्शन यहाँ हमारा ठीक चला जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा शहर मूसी नदी पर बसा है? मूसी नदी पर दोस्तों हैदराबाद बसा है। हमारी ट्रिक भी थी कि हैदर की माँ मर गई थी और उसका फिर पालन पोषण उसकी मौसी ने किया था, तो यहाँ बी ऑप्शन हमारा ठीक चला जाएगा। नेक्स्ट है, स्वर्ण रेखा नदी के तट पर स्थित शहर है। जी हाँ दोस्तों, स्वर्ण रेखा नदी पर स्थित शहर जमशेदपुर है। यानी हमारी ट्रिक भी थी कि जमशेद जी के पास काफ़ी सोना था, काफ़ी स्वर्ण था, उन्होंने उसे बेच के अपनी टाटा कंपनी को बनाया था, टाटा कंपनी को खड़ा किया था। नेक्स्ट है, उज्जैन किस नदी के किनारे स्थित है? दोस्तों उज्जैन यानी जैन, जैनी ऋषि जब भी आते हैं तो बच्चे क्या करते हैं, छिप जाते हैं उन्हें देख के, तो छिप से हमने छिपरा नदी को याद किया था, यानी डी ऑप्शन है हमारा ठीक चला जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, कृष्णा नदी पर स्थित शहर है। दोस्तों कृष्णा नदी पर स्थित शहर विजयवाड़ा है, यानी हमने याद किया था विजय किसकी होती है, जिसके पक्ष में कृष्ण होते हैं, यानी महाभारत में कृष्ण जिसके पक्ष में थे उन्हीं की विजय हुई थी। तो बस कृष्णा नदी जब भी आए हम विजयवाड़ा को टिक कर देंगे, यहाँ हमारा ए ऑप्शन ठीक चला जाएगा। अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ किस नदी पर स्थित है? तो इसका आंसर है दोस्तों गोमती। बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न है, कटक किस नदी के तट पर स्थित है? दोस्तों हमने ट्रिक के माध्यम से सीखा था कि कटक जो है महानदी के तट पर स्थित है, यानी डी ऑप्शन हमारा ठीक चला जाएगा। महानदी जो जब भी बहती है तो अपने किनारों को काटती है और वहाँ हमें संभल के चलना चाहिए, यानी संबलपुर और है जो महानदी के तट पर स्थित है। अगला प्रश्न है, पश्चिमी बंगाल की राजधानी कोलकाता किस नदी के तट पर स्थित है? तो कोलकाता यानी कांटा, कांटा को क्या हम बोलते हैं? हुक भी बोलते हैं। तो हुक से हमने हुगली नदी को याद किया था, यानी बी ऑप्शन ठीक है। यहाँ पे कोलकाता जो है हुगली नदी के तट पर स्थित है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न है, झेलम नदी के तट पर स्थित शहर है। दोस्तों झेलम यानी झेलना, और कहाँ के लोग सबसे ज्यादा चीजें झेलते हैं? श्रीनगर के। तो यहाँ पे हमारा सी ऑप्शन ठीक चला जाएगा। अगला प्रश्न है, गोवा की राजधानी पणजी किस नदी पर स्थित है? तो गोवा की राजधानी पणजी जो है मांडवी नदी पर स्थित है। दोस्तों इसकी ट्रिक हमने नहीं बताई, तो इसकी ट्रिक आपको ये इतना याद रखना है कि पणजी में भी अड़ा है और इस नदी में भी अड़ा है, यानी पणजी मांडवी दोनों शब्दों में अड़ा अड़ा जो है कॉमन है। चलिए दोस्तों बढ़ते हैं आगे।